नमस्कार, मैं हूँ गरिमा, स्वागत है आपका 9 Bharat Samachar में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए ऑस्ट्रेलिया ने वीजा फीस दोगुनी की, भारतीयों पर पड़ेगा प्रभाव। लोनावला की घटना के अगले दिन पुणे के झरने में बहा व्यक्ति। एमपी में बुराड़ी कांड टू, फंदे पर लटके मिले पति पत्नी और तीन बच्चों के शव। अब से यूपीआई ऐप्स के माध्यम से बिजली के बिलों का भुगतान नहीं किया जा सकेगा, टीजीएसपी डीसीएल। हैदराबाद में दसवीं कक्षा के छात्र की आत्महत्या से मौत।
Sponsored by Exclusio Acrylic, Innovate Your Living Spaces, Nurani Libas, Ready-Made, Textiles, Stitching. Evers, प्यार से घर संवारने दो।
ऑस्ट्रेलिया ने अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए छात्र वीजा फीस को 710 डॉलर से बढ़ाकर 1600 डॉलर कर दिया है, जिससे इस देश में पढ़ाई की योजना बना रहे लाखों भारतीय प्रभावित होंगे। इस कदम ने छात्र प्रतिनिधियों के बीच आक्रोश को जन्म दिया, जो कहते हैं कि ये बढ़ोतरी संभावित छात्रों को प्रतिस्पर्धियों की ओर मोड़ देगी। एबीसी न्यूज ने रिपोर्ट किया है। संघीय सरकार ने कहा है कि अतिरिक्त राजस्व से शिक्षा में पहल, जैसे कि स्नातक ऋण में कटौती, प्रशिक्षुओं के लिए वित्तीय समर्थन और इसकी प्रवासन रणनीति के कार्यान्वयन में मदद मिलेगी। कैनबरा में भारतीय मिशन के अनुसार अगस्त 2023 तक ऑस्ट्रेलिया में नामांकित भारतीय छात्रों की संख्या 1.2 लाख है, जिससे भारतीय छात्र विदेशी छात्रों का दूसरा सबसे बड़ा समूह बन गए हैं। रविवार को चीनी rocket Tianliang three ground test के दौरान दुर्घटनावश लॉन्च होकर क्रैश हो गया। इसकी कंपनी स्पेस पायनियर ने एक बयान में कहा, ये घटना तब हुई जब तियानलियांग थ्री रॉकेट का पहला चरण संरचनात्मक विफलता के कारण लॉन्च पैड से अलग हो गया। रॉकेट केंद्रीय चीन के गोगई शहर के एक पहाड़ी इलाके में गिरा। स्पेस पायनियर ने इसे अपने बयान में बताया है कि रॉकेट के शरीर और टेस्ट प्लेटफॉर्म के बीच कनेक्शन फेल हो गया, जिसके कारण पहला चरण रॉकेट लॉन्च पैड से अलग हो गया। कंपनी के बयान के अनुसार इस क्रैश में कोई चोटिल नहीं हुआ, क्योंकि रॉकेट टेस्ट से पहले क्षेत्र के लोगों को पहले ही खाली करा दिया गया था। पाकिस्तान के हैदराबाद में एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहाँ एक महिला और उसकी बेटी को प्रॉपर्टी विवाद के चलते उनके रिश्तेदारों ने कथित तौर पर ईंटों की दीवार में जिंदा चुनवा दिया। हालाँकि पुलिस और पड़ोसियों ने समय रहते दीवार को तोड़ दिया, जिससे दोनों की जान बच गई। पीड़ित महिला ने बताया कि उसके देवर ने अपने बेटों के साथ मिलकर उन्हें एक कमरे के अंदर बंद किया और फिर कमरे के बाहर दीवार बना दी।
पीड़ित महिला ने आरोपियों पर पुलिस ने मामला दर्ज किया है और आरोपियों के कड़ी कार्रवाई का भरोसा दिलवाया है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक एसएसपी डॉक्टर फारूक लिंजर ने लोगों को आश्वासन दिया है कि इस तरह के जघन्य कृत्य को अंजाम देने वाले को जवाबदेह ठहराने के लिए कानूनी कार्यवाही की जा रही है। पुणे के ताम्हिनी घाट में एक व्यक्ति तेज बहाव में बह गया, उसका शव बरामद कर लिया गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये व्यक्ति एक ट्रैक लीडर था और अपने दोस्तों और परिवार समेत 20 लोगों के साथ इस लोकप्रिय पिकनिक स्थल पर गया था। वहां उसने झरने में गोता लगाने का फैसला किया, ये सोचकर कि वो आसानी से तैरकर वापस आ जाएगा। हालांकि तेज बहाव के कारण वो बह गया। व्यक्ति की 10 वर्षीय बेटी अपने पिता के साहसिक कार्य को रिकॉर्ड कर रही थी, जो बाद में दुखद घटना में तब्दील हो गया। वीडियो में व्यक्ति को झरने में गोता लगाते हुए देखा जा सकता है, जो तेजी के बहते पानी में भरा हुआ था। वो सतह पर वापस तैरने की कोशिश करता है, संघर्ष करता है, कुछ पकड़ने की कोशिश भी करता है। जैसे ही वो झरने के किनारे एक चट्टान को पकड़ता है, तेज बहाव उसे बहा ले जाता है। मध्य प्रदेश के आदिवासी क्षेत्र अलीराजपुर में एक दिल दहला देने वाली घटना घटी है। सोंडवा थाने के अंतर्गत आने वाले रावड़ी गांव में एक घर में पांच लोग फांसी के फंदे पर लटके पाए गए। मृतकों में एक ही परिवार के पांच सदस्य शामिल हैं। इस घटना के बाद पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। पुलिस के उच्च अधिकारी मौके पर पहुंचकर मामले की जांच कर रहे हैं। एक साथ पांच शव फंदे पर लटके मिले हैं। जानकारी के अनुसार अलीराजपुर जिले के रावड़ी गांव के एक घर में पांच लोग फांसी के फंदे पर लटके पाए गए। इसमें पति, पत्नी और उनके तीन बच्चों के शव शामिल हैं। पुलिस अब ये जांच कर रही है कि ये साजिश है, हत्या है या आत्महत्या। सभी पक्षों के बयान लिए जा रहे हैं और पूरा पुलिस प्रशासन सक्रिय हो गया है। यूपी पुलिस और एसटीएफ को बड़ी सफलता मिली है। एक एनकाउंटर में जौनपुर के नामी बदमाश मोनू चवन्नी को ढेर कर दिया गया। पुलिस ने उसके पास से ए के फोर्टी सेवन राइफल बरामद किया है। उस पर अलग अलग जिलों में तेईस से ज्यादा केस दर्ज थे और पुलिस ने एक लाख रुपए का इनाम रखा था। उसके खिलाफ हत्या के भी मामले दर्ज थे। यूपी के जौनपुर में एसटीएफ ने एनकाउंटर में एक लाख रुपए के इनामी बदमाश चवन्नी को ढेर कर दिया। एसटीएफ और एसओजी के संयुक्त ऑपरेशन में नामी बदमाश सुमित कुमार उर्फ चवन्नी को मारा गया। जानकारी के अनुसार बदलापुर की पीली नदी के पास जब एसटीएफ ने बदमाश चवन्नी को रोकने की कोशिश की तो उसने पुलिस टीम पर फायरिंग शुरू कर दी। एसटीएफ के जवानों ने भी आत्मसुरक्षा में जवाबी फायरिंग की, जिसके बाद उसे गोली लगी। इसके बाद चवन्नी को लेकर पुलिस अस्पताल पहुंची, जहां उसे मृत घोषित कर दिया गया।
जनपद जौनपुर के थाना क्षेत्र सिगरामऊ में 5 मार्च को एक अपराधी सुमित कुमार उर्फ मोनू चवन्नी के द्वारा अपने साथी के साथ मिलकर फायरिंग कर रंगदारी मारने की मांगने की घटना कारित की गई थी, जिसके बाद लगातार पुलिस के द्वारा इन अपराधियों के लिए दबिश दी जा रही थी और फिलहाल जो सुमित कुमार पे एक लाख रुपए का इनाम घोषित था और इस पर करीबन 24 के करीब मुकदमे दर्ज हैं, जिसमें कई मुकदमे हत्याओं के और इसके द्वारा जो घटनाएँ कारित की गई हैं, जिस पर मुकदमे पंजीकृत हैं, वो उत्तर प्रदेश के गाज़ीपुर, बलिया, जौनपुर, इसी तरह से बिहार में कई मुकदमे इस पर पंजीकृत थे। आज सुबह सुमित उर्फ मोनू चवन्नी की तलाश के लिए एसटीएफ की टीम और साथ में जौनपुर पुलिस की टीम दोनों जॉइंटली उसके लिए लगे हुए थे। तो जैसे ही उसको रोकने का, अरेस्ट करने का प्रयास किया है तो वहाँ पर उसके द्वारा पुलिस पार्टी पर फायरिंग की गई, जिस एक्सचेंज ऑफ फायर में मोनू चवन्नी के गोली लगी है और जिसके बाद उसको हॉस्पिटल ले जाया गया और मोनू चवन्नी इस पुलिस मुठभेड़ में मारा गया है। उसके पास से एक ए के फोर्टी सेवन बरामद हुई है, एक नाइन एम एम की पिस्टल बरामद हुई है और एक बोलेरो गाड़ी बरामद हुई है और जो भी उसके साथी मौके से फरार हैं उनकी भी तलाश टीम के द्वारा की जा रही है।
मुंबई की एक विशेष अदालत ने इंडियन ओवरसीज बैंक आईओबी से जुड़े 180 करोड़ रुपए के ऋण चूक मामले में भगोड़े व्यवसायी विजय माल्या के खिलाफ गैर जमानती वारंट एनबीडब्ल्यू जारी किया। विशेष सीबीआई अदालत के न्यायाधीश एसपी नायक निम्बालकर ने 29 जून को माल्या के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था और सोमवार को विस्तृत आदेश उपलब्ध कराया। मामले की जाँच कर रही सीबीआई ने दावा किया है कि अब बंद हो चुकी किंगफिशर एयरलाइंस के प्रमोटर ने भुगतान में जानबूझकर चूक करके सरकारी बैंक को 180 करोड़ रुपए से ज्यादा का गलत नुकसान पहुँचाया। प्रवर्तन निदेशालय ईडी द्वारा जाँच के धन शोधन मामले में पहले ही भगोड़ा आर्थिक अपराधी घोषित हो चुका था। वो वर्तमान में लंदन में रहता है और भारत सरकार उसके प्रत्यर्पण की मांग कर रही है। महाराष्ट्र के पुणे में जीका वायरस फैल रहा है। शहर में संक्रमण के छह मामले सामने आए हैं। खास बात यह है कि इनमें दो गर्भवती महिलाएँ भी शामिल हैं। स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के मुताबिक पुणे के एरंडवाने इलाके की 28 साल की गर्भवती महिला में जीका वायरस का संक्रमण मिला है। महिला की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। इसके अलावा एक और 12 सप्ताह की गर्भवती महिला में जीका वायरस से संक्रमित होने का पता लगा है। फिलहाल दोनों महिलाओं की हालत स्थिर है। पुणे नगर निगम का स्वास्थ्य विभाग सभी मरीजों की निगरानी कर रहा है। अधिकारियों के मुताबिक एहतियात के तौर पर संक्रमित मच्छर को रोकने के लिए फॉगिंग और फ्यूमिगेशन भी किया जा रहा है। आंध्र प्रदेश के मंत्री मड्डीपल्ली रामप्रसाद रेड्डी की पत्नी हरिता रेड्डी ने एक वर्दीधारी पुलिसकर्मी को इंतजार कराने के लिए फटकार लगाई। वीडियो में दिखाया गया है कि पुलिसकर्मी रमेश ध्यानपूर्वक खड़े रहे और अंत में उन्हें सलामी दी। ये घटना अन्नामैया जिले के रयाचोटी में हुई, जब वो लाभार्थियों को बढ़ी हुई पेंशन के वितरण के एक कार्यक्रम में जा रही थी।
तुम्हें देर क्यों हुई और क्या तुम्हारे लिए सुबह नहीं हुई है? तुम्हारे पास वर्दी नहीं है। मुझे आधे घंटे तक तुम्हारा इंतज़ार करना पड़ा। यहाँ तक कि एसआई भी वीडियो कॉन्फ्रेंस में व्यस्त है। तुम्हारा वेतन कौन देता है, सरकार या वाईएसआरसीपी? मंत्री की पत्नी ने पूछा। आलोचकों ने बताया है कि एक मंत्री की पत्नी मंत्री के विपरीत पुलिस एस्कॉर्ट या किसी प्रोटोकॉल की हकदार नहीं होती। सरकार की ओर से अभी तक कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है।
తెల్లవారిందా ఏ టైంకి చేసాం మేము ఏం కాన్ఫరెన్స్ సిఐసి లేని కాన్ఫరెన్స్ ఉందా పెళ్ళికి వచ్చాను అనుకున్నావా డ్యూటీలో రావాలని చెప్పి యూనిఫామ్ కూడా లేదా మీకు దేనికి సారీ ఏంటి పొరపాటు ఆ? గవర్నమెంటే కదా ఇస్తుండే జీతము వైసీపీ వాళ్ళు ఏమైనా ఇచ్చారా ఆ మరి డ్యూటీ చేస్తున్నారా లేకపోతే ఏమన్నా మీకోసం అర్ధ గంట నుంచి వెయిట్ చేస్తున్నాము బాగుంది ఇప్పుడు ప్రోగ్రామ్ అంతా మీరు వస్తున్నారా ఎట్లా పద మీ వెహికల్లో క్యాన్వాస్ స్టార్ట్ చేయండి మరి.
तेलंगाना की बिजली कंपनियों टीजीएसपीडीसीएल और टीजीएनपीडीसीएल ने अपने सभी उपभोक्ताओं से अनुरोध किया है कि वो अपने मासिक ऊर्जा बिलों का भुगतान उनकी आधिकारिक वेबसाइट या मोबाइल ऐप के माध्यम से करें, क्योंकि सोमवार एक जुलाई से सभी भुगतान गेटवे और बैंकों के माध्यम से भुगतान बंद कर दिया गया। टीजीएसपीडीसीएल के अधिकारियों के अनुसार ये निर्णय भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के निर्देशों के अनुसार है। इसमें फोन पे, पेटीएम, अमेजन पे, गूगल पे और कई बैंकों के माध्यम से भुगतान की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। अधिकारियों ने बताया कि ये निर्देश देश भर में सभी बिजली उपभोक्ताओं को जारी किया गया है। वितरण कंपनी द्वारा किए गए एक सोशल मीडिया पोस्ट में जवाब में कई उपभोक्ताओं ने इसे कठोर कदम कहा। कुछ उपभोक्ताओं ने बताया कि आईफोन उपयोगकर्ता के लिए कोई ऐप उपलब्ध नहीं है। कुछ अन्य ने इस कदम को डिजिटल इंडिया के एक कदम पीछे की ओर बताया है। सोमवार को बोलारम के ऑफिसर्स क्वार्टर स्थित अपने घर में दसवीं कक्षा के एक छात्र की आत्महत्या से मौत हो गई। पुलिस ने कहा कि संदेह है कि वो परीक्षा में असफल होने से परेशान था और उसने ये कदम उठाया। सोलह वर्षीय लड़का जो एक निजी स्कूल का छात्र था, पहले प्रयास में असफल हो गया। हालाँकि वो हाल ही में पूरक परीक्षा में शामिल हुए, लेकिन परीक्षा पास करने में असफल। इससे परेशान होकर उसने अपने शयन कक्ष में पंखे से लटक कर आत्महत्या कर ली, जबकि उसके परिवार के सदस्य घर में मौजूद नहीं थे। कोई सुसाइड नोट नहीं मिला। बोलाराम पुलिस ने कहा है कि उसके परिवार के सदस्यों, स्कूल अधिकारियों और दोस्तों से पूछताछ की जा रही है।
कोठागुडेम ज़िले के पालोंचा में Bhadradri thermal power station BTPS में बिजली गिरने और Kothagudem thermal power station KTPS में बॉयलर ट्यूब लीक होने के कारण अप्रत्याशित बंदी के कारण राज्य में बिजली की कमी होने की संभावना है। इन दोनों संयंत्रों के बंद होने से लगभग 1320 मेगावाट बिजली का उत्पादन रुक गया। ऊर्जा विभाग के अधिकारियों के अनुसार कोठागुडेम ज़िले के इन दो संयंत्रों में उत्पादन में व्यवधान के कारण राज्य ग्रिड को आपूर्ति में भारी कमी आई। केटीपीएस में एक 800 मेगावाट इकाई बॉयलर ट्यूब लीक होने के कारण काम नहीं कर रही थी और एक अन्य 250 मेगावाट इकाई वार्षिक रखरखाव के तहत थी। इसी तरह बीटीपीएस संयंत्र में बिजली गिरने से 270 मेगावाट की इकाई क्षतिग्रस्त हो गई। 1320 मेगावाट बिजली का उत्पादन बंद हो गया, जिससे राज्य में दैनिक बिजली आपूर्ति प्रभावित हो रही है। अंतर्राष्ट्रीय छात्रों के लिए ऑस्ट्रेलिया ने वीज़ा फ़ीस दोगुनी की। भारतीयों पर पड़ेगा प्रभाव। लोनावला की घटना के अगले दिन पुणे के झरने में बहा व्यक्ति। एमपी में बुराड़ी कांड टू, फंदे पर लटके मिले पति पत्नी और तीन बच्चों के शव। अब से यूपीआई ऐप्स के माध्यम से बिजली के बिलों का भुगतान नहीं किया जा सकेगा, टीजीएसपी डीसीएल। हैदराबाद में दसवीं कक्षा के छात्र की आत्महत्या से मौत।
Sponsored by Exclusio Acrylic, Innovate Your Living Spaces, Nurani Libas, Ready Made, Textiles, Stitching. Evers, प्यार से घर संवारने दो।
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।